नमस्कार दोस्तों, अगर आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो पहले कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे वीडियो का पहला नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि यदि कोई व्यक्ति आपको ब्लैकमेल कर रहा है तो उसे कितने साल तक की सज़ा होगी। और दूसरा, यदि कोई व्यक्ति आपके प्रति झूठा मुकदमा दायर कर दिया है तो उसे कितने साल तक की सज़ा होगी। तीसरा और अंतिम, यदि कोई व्यक्ति आपका कोई भी सामान ले लिया है और वो सामान आपको अब नहीं दे रहा है, उसको गमन करना चाहता है, तो इसमें आईपीसी की कौन सी धारा लगेगी और कितने साल तक की सज़ा होगी। तो दोस्तों, चलते हैं वीडियो में प्रथम वाले में। यदि कोई व्यक्ति किसी भी व्यक्ति को ब्लैकमेल करके पैसा ऐंठना चाहता है तो उसे आईपीसी की धारा 384 के तहत 3 साल तक की सज़ा या जुर्माना या दोनों से दंडित किया जाएगा। दूसरा नंबर, यदि कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति को क्षति पहुंचाने के लिए कोई भी केस झूठा मुकदमा कोर्ट में दर्ज करवा देता है और बाद में वो यह सिद्ध हो जाता है कि मुकदमा झूठा है तो उसके खिलाफ आईपीसी की धारा 209 के तहत 2 साल तक की सज़ा, जुर्माना या दोनों से दंडित किया जाएगा। नंबर तीन और आखिरी, यदि कोई व्यक्ति आपकी कोई भी वस्तु को वापस लौटाने से मना करता है, मतलब कि अगर आपका कोई भी सामान ले लिया है कोई व्यक्ति और आप उसे बार बार मांग रहे हो, वो वापस करने से मना कर रहा है कि नहीं मैं नहीं दूंगा, और उसकी मंशा ये जाहिर हो जाती है कि अब यह सामान वापस नहीं करेगा, वो उसको गमन करना चाहता है, तो दोस्तों अगर ऐसा आपके साथ हो रहा है तो उस व्यक्ति के खिलाफ आईपीसी की धारा 406 के तहत 3 साल तक की सज़ा हो सकती है और जुर्माना भी देना पड़ सकता है या सज़ा और जुर्माना दोनों से दंडित किया जा सकता है। और दोस्तों, आप लोगों को प्रयागराज हाई कोर्ट में कोई किसी प्रकार की मदद चाहिए तो कमेंट में बताइए, आप लोगों का कार्य तुरंत करवाया जाएगा, उसमें कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी आपको।